Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM, and here I am back with another video on direct tax and we will be learning about how to calculate tax. तो अभी हम इसमें पढ़ेंगे कि tax को किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। बेसिकली अगर हम ओवरऑल uh, कैलकुलेशंस की बात करें तो हमें जो है first of all net taxable income जो है वो सही हमारा आना चाहिए। सबसे पहले क्या है, net taxable income. Net taxable income जो हमारा होगा दैट शुड बी करेक्ट। अगर आपका नेट टैक्सेबल इनकम ही रॉन्ग रहेगा तो फिर tax कैलकुलेशंस तो आपके रॉन्ग ही होने वाले हैं। इसलिए आपको याद क्या रखना है कि नेट टैक्सेबल इनकम जो है वो आपका सही आए। जैसे कि काफ़ी सारे हेड्स ऑफ इनकम होते हैं, उसको हम लोग ऐड वगैरह करके लास्ट में नेट टैक्सेबल इनकम ढूंढते हैं, in short called as NTI। तो इसमें हम अभी पहले सबसे इंपॉर्टेंट स्लैब्स के बारे में सीखेंगे कि कौन से कौन से स्लैब्स हैं। अगर हम नॉर्मल सिटीज़न की बात करें, ठीक है, नॉर्मल सिटीज़न जिसका एज जो है सिक्सटी ईयर्स से कम है वो नॉर्मल सिटीज़न है। जिसकी एज सिक्सटी ईयर्स से ज़्यादा है लेकिन एटी ईयर्स से कम है, इसको हम कहते हैं सीनियर सिटीज़न। ठीक है, ध्यान रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। और तीसरा जो कैटेगरी है जिसका एज एटी साल से ऊपर है उसको हम कहते हैं टैक्सेशन में सुपर सीनियर सिटीजन। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ट्राई टू रिमेंबर दिस। तो there are three categories. Number first is normal citizen, number second जो हमारे लिए है that is senior citizen, and number third जो हमारे लिए है that is super senior citizen. अभी सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट है हमको नॉर्मल सिटीजन का स्लैब देखना है। तो नॉर्मल सिटीजन में सबसे पहला जो स्लैब है कि अगर दो लाख पचास हज़ार तक आपका इनकम रहेगा पूरे साल का तो आपको कोई भी tax जो है वो भरना नहीं पड़ेगा। That is first category. फिर सेकंड जो कैटेगरी आता है दैट इज टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से लेके फाइव लैक्स तक। ठीक है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से लेके फाइव लैक्स तक अगर आपका इनकम सोर्स है तो आपको फाइव परसेंट का tax भरना पड़ेगा। ठीक है, वेरी इजी है, ट्राई टू अंडरस्टैंड। और तीसरा जो कैटेगरी है, तीसरा कैटेगरी है अगर आपका इनकम फाइव लैक्स से लेके टेन लैक्स के बीच में है तो आपको tax लगेगा सीधा ट्वेंटी परसेंट का। फिर नेक्स्ट फोर्थ है अगर आपका इनकम टेन लैक्स से ऊपर है, अगर आपका इनकम टेन लैक्स से ऊपर है तो आपको tax भरना पड़ेगा थर्टी परसेंट का। तो these are the slabs for normal people. ठीक है, नॉर्मल लोगों के लिए जिसका एज सिक्सटी ईयर से कम है उनके लिए ये स्लैब है। ढाई लाख तक इनकम रहेगा तो नील, ढाई लाख से पाँच लाख का इनकम रहेगा तो फाइव परसेंट, पाँच लाख से दस लाख का इनकम रहेगा तो बीस परसेंट, एंड दस लाख के ऊपर अगर इनकम रहेगा तो तीस परसेंट। ठीक है, काफ़ी सिंपल है, हम अभी ये भी सीखेंगे।
कि इसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, बिकॉज कैलकुलेशंस में बहुत सारे लोगों के जो है वो मिस्टेक होते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना, कैलकुलेशन इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। अब फर्स्ट ऑफ ऑल ये हमने फर्स्ट स्लैब जो सीख लिया that is related with normal people. अगर यही अगर सीनियर सिटीजन आता है, समझो सीनियर सिटीजन आ गया, तो सीनियर सिटीजन में आपको सबसे पहले क्या याद रखना है, सीनियर सिटीजन में आपको सबसे पहले याद रखना है कि उसका एज जो है वो 60 ईयर से ऊपर रहेगा लेकिन 80 ईयर से कम रहेगा। अभी सीनियर सिटीजन में 50,000 का और बेनिफिट दिया है कि अगर इनकम 3 लाख तक रहेगा तो नील है, ठीक है, फर्स्ट कैटेगरी। सेकेंड कैटेगरी, अगर इनकम 3 लाख से लेके 5 लाख तक रहेगा तो कितना tax भरना पड़ेगा, 5%, ओके। फिर तीसरा कैटेगरी, अगर इनकम 5 लाख से लेके 10 लाख है तो कितना tax भरना पड़ेगा, 20%। और उसके बाद फोर्थ कैटेगरी, अगर इनकम 10 लाख से ऊपर है तो कितना tax भरना पड़ेगा, 30%। तो इफ यू सी दिस, दोनों में एक ही कंसेप्ट है, दोनों में कंसेप्ट में एक ही पॉइंट है जो आपको याद रखना है कि फर्स्ट वाले में 2,50,000 का लिमिट है अगर हम ध्यान से देखें तो, और सेकंड वाले में 3 लैक्स का लिमिट है, ठीक है। तो 50,000 एक्स्ट्रा बेनिफिट दे दिया है, किसको दिया एक्स्ट्रा बेनिफिट, सीनियर सिटीजन को। तो who is a senior citizen, जिसका एज 60 ईयर से ज़्यादा है बट 80 ईयर से कम है, ठीक है। अगर सुपर सीनियर सिटीजन है, अगर क्या है सुपर सीनियर सिटीजन, तो सबसे इंपॉर्टेंट आपको जो फर्स्ट कैटेगरी याद रखनी है, फर्स्ट कैटेगरी में 5 लैक्स की लिमिट दी है, अगर 5 लैक्स तक इनकम रहेगा तो आपको नो tax भरना है, ठीक है। फिर सेकंड वाला कैटेगरी आएगा 5 लाख से ऊपर लेकिन 10 लाख तक इनकम रहेगा तो आपको सीधा फिर 20% tax भरना पड़ेगा, इधर 5% का कोई रूल नहीं है। तीसरा कैटेगरी जो हमारे लिए है दैट इज अगर 10 लाख से ऊपर इनकम रहेगा तो सीधा आपको कितना भरना है, 30% का tax भरना है। तो this is the rules basically. तो इसका एक स्क्रीनशॉट आपके पास लेके रख देना। तो ओवरऑल ये स्लैब्स के बेसिस पे tax का कैलकुलेशन होता है, ठीक है। एक बेस पे हम लोग ढूंढेंगे, अभी एक सिंपल कैलकुलेशन बताता हूँ। और आपको एक और एक चीज़ याद रखनी है रिबेट के बारे में, ठीक है। रिबेट सेक्शन बता देता हूँ, सेक्शन है 87 ए का, और जिसमें आपको रिबेट मिलता है मैक्सिमम 12,500 का। तो ये रिबेट याद रखना।
12,500 का रिबेट मिलेगा। अगर आपका tax, जितना भी tax कैलकुलेट होगा वो अगर 12,500 से कम है तो आप ये रिबेट ले सकते हो। अगर आपका जो tax है वो 12,500 से ज़्यादा है तो आप ये रिबेट को क्लेम नहीं कर सकेंगे। ठीक है, अभी हम इसको एक ओवरऑल एप्लीकेशन के साथ सीखते हैं ताकि ओवरऑल आपको आइडिया आ जाए। Let us start with the application. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अभी हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं सो that आपको समझ में आ जाए। और एक चीज़, secondary and higher education cess, ये आपको याद रखना है, ये लगता है फोर परसेंट का। ठीक है, secondary and higher education cess चार परसेंट का लगता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अभी हम क्या करेंगे, अभी हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल में आपको और एक क्लियर आइडिया आ जाएगा। एक बंदा है फॉर एग्जाम्पल जिसका एज है ट्वेंटी एट ईयर्स, ठीक है, ट्वेंटी एट ईयर्स है, और उसका इनकम जो है, उसका इनकम है थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड का। ठीक है, कितना है, थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड का उसका फॉर एग्जांपल हम लोग ले रहे हैं, एन टी आई है, नेट टैक्सेबल इनकम, और इससे हमें कैलकुलेट करने बोला है tax को। तो अभी हमको tax कैसे कैलकुलेट करना है, सबसे पहले आ, देखो इसका एज कितना है, ट्वेंटी एट ईयर्स है। अगर इसका एज ट्वेंटी एट ईयर्स है तो ये कौन से स्लैब में आएगा, फर्स्ट स्लैब में आएगा। तो फर्स्ट स्लैब क्या कहता है, टू पॉइंट फाइव लैक्स तक नील रहेगा, बराबर है। उसके बाद, उसके बाद का रूल क्या है, टू पॉइंट फाइव लैक्स से लेके फाइव लैक्स पे कितना परसेंट लगेगा tax, फाइव परसेंट लगेगा। उसके बाद का रूल क्या है, फाइव लैक्स से टेन लैक्स के लिए कितना tax लगेगा, ट्वेंटी परसेंट लगेगा। एंड टेन लैक्स से ऊपर कितना tax लगेगा, थर्टी परसेंट लगेगा। ठीक है, ये रूल्स है। अभी इसी रूल से हम लोग एप्लीकेबल करते हैं। देखो कैसे इसको अप्लाई करना है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो आपको करना क्या है, काफी सिंपल रूल है। देखो सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज क्या करनी है, देखो ये ढाई लाख वाला जो स्लैब है इसके ऊपर तो नील रहेगा, तो ये यहाँ पे मैं नील लिखता हूँ। अभी हमारा जो थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड का जो नेट टैक्सेबल इनकम है ये कौन से रेंज में आता है, तो अगर, अगर आप कहेंगे तो ये इस रेंज में आता है, बराबर है। तो हमको क्या करना है, हमको सिंपल करना है, थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड जो हमारा इनकम था उस थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड में से हमें टू लाख फिफ्टी थाउजेंड को माइनस करना है। क्यों माइनस करना है, because two lakh fifty thousand तक tax नहीं है। तो इसका आंसर कितना आएगा, इसका आंसर आएगा नाइन्टी थाउजेंड। ठीक है, अभी नाइन्टी थाउजेंड पे हम लोग कितना परसेंट का tax ढूंढेंगे, हम लोग फाइव परसेंट का tax ढूंढेंगे। क्यों फाइव परसेंट, बिकॉज इस, इस स्लैब में हमारा थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड आता है। तो नाइन्टी थाउजेंड का फाइव परसेंट अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो it will be four thousand five hundred. तो ये आपका tax हो गया, ठीक है, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। लेकिन अभी देखो, अभी मैंने आपको अभी बताया कि अगर आपका जो tax है वो वो अगर 12,500 से कम है, अगर आपका tax जो है वो 12,500 से कम है तो आपको रिबेट मिलता है अंडर सेक्शन 87 ए के बेसिस पे। इसका मतलब क्या है कि गवर्नमेंट ने कहा कि if you are paying tax less than 12,500 you will get relief from the tax. तो अब ये बार बारह हज़ार पाँच सौ एक लिमिट बना के रखा है, इससे ज़्यादा tax होगा तो ही फिर ये रिबेट नहीं मिलेगा। तो अभी आपका tax कैलकुलेट करके कितना आया है, 4500। इसका मतलब ये 12,500 से कम है, तो अभी आपको क्या मिलेगा, अभी आपको रिबेट मिलेगा। रिबेट कितना मिलेगा, रिबेट 12,500 मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा, 12,500 नहीं मिलेगा। रिबेट कितना मिलेगा, जितना आपने tax कैलकुलेट किया वही आपको रिबेट मिलेगा। लेस रिबेट 87 ए में कितना मिलेगा, 4500 का ही रिबेट मिल जाएगा। तो आपका टोटल tax पेएबल कितना बन जाएगा, total tax payable, total tax payable will be zero. Why it is zero? Because हमने 4500 tax कैलकुलेट किया एंड हमने उसमें से रिबेट भी माइनस कर दिया। This is the calculation related to tax, but again I say this is only important when your net taxable income is right. जब तक आपका नेट टैक्सेबल इनकम राइट नहीं होगा तब तक आप tax calculation सही नहीं कर पाएंगे। तो तीन टाइप के रेट्स है, उसी के बेसिस पे आपको कैलकुलेट करना है। और जो भी आपका tax आएगा, समझो यहाँ पे tax आता तो इस पे हम लोग क्या करते, एक secondary and higher education cess calculate करते, कितना परसेंट, 4% का, 4% का इस पे कैलकुलेट करते, फिर वो प्लस कर देते हैं और फिर जो आंसर हमको मिलेगा that is our final answer. Total या टोटल tax लाइबिलिटी बोलो या नेट tax लाइबिलिटी बोलो, anything you can call that as. तो ये है tax का calculation. I hope this short video was helpful for you. तो अगर आप पहली बार चैनल पे आए तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलें, बिकॉज उनको भी tax calculation कैसे करना है वो समझ में आए। Thank you very much, bye bye, take care.